दोस्तों नमस्कार। पिछले वीडियो में हमने आपको एक भैंस दिखाई थी जिसके कि वल्वा पर बहुत ज़्यादा सूजन थी। वास्तव में उसको क्या था? वास्तव में उसको मैगट वाउंड था। मतलब वल्वा के ऊपर जो ही गाय भैंस बच्चा देती है उसके बाद कोई डिस्चार्ज लगने से या गाभिन जब होती है उस समय कोई डिस्चार्ज लगने से वहाँ से गीला रहता है, हल्का सा ब्लड भी लगा रह सकता है, तो मक्खी बैठ जाती है और कीड़े पड़ जाते हैं। वही स्थिति यहाँ हुई थी। पशुपालक ने ध्यान नहीं दिया तो स्थिति गंभीर हो गई और वो हमने आपको दिखाया था। मैंने उसमें साफ ये कहा था कि लाल दवा से साफ करके और नेगासन पाउडर लगा दें तो ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आप लोगों से भी कमेंट मांगा था तो कमेंट में क्या क्या आया है देखते हैं। अभिमन्यु शर्मा जी, धन्यवाद शर्मा जी, आप हमारे रेगुलर व्यूअर हैं। राजू वेट केयर से भी फर्स्ट व्यू आया है। और कन्या आरजे इक्कीस, बहुत अच्छे आरजे इक्कीस, आप कहाँ से हैं कन्या लाल जी, ज़रूर बताइएगा। आगे हैं हमारे Sarathi K G, I am first comment from Tamil Nadu, very useful this group, thanks sir. बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी कि आप तमिलनाडु से हमारे साथ जुड़े हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही हमारे Vetsclub से आप जुड़े रहें, आपको भी आनंद आएगा और हमें भी आनंद आएगा। सर हाई टेम्परेचर में डीएनएस लगा सकते हैं क्या? ये थोड़ा सा यार पेचीदा मैटर है, इस पर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा जल्द। कन्हैया आरजे इक्कीस लिख रहे हैं, दो दिन डीसीआर डायग्राम लगा देंगे, मेलोनेक्स लगा देंगे दस एम एल, सीपीएम लगा देंगे, बी कॉम्प्लेक्स लगा देंगे, नेगासन पाउडर और पीपी के साथ पानी से आ, सफाई करेंगे। बहुत अच्छा आपने लिखा है, लेकिन अच्छा लिखा कुल कुल मिला के बढ़िया आपने ट्रीटमेंट बताया, ठीक है। आ, सुनील वैष्णव जी लिख रहे हैं आइवरमेक्टिन लगा देंगे दस एम एल सबकट, डीसीआर भी लगा देंगे, मेलोनेक्स लगा देंगे और बी कॉम्प्लेक्स लगा देंगे। आगे डैश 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 ही है, आगे कुछ नहीं है। तो सुनील जी आपने लिखा तो अच्छा है, लेकिन मेरे हिसाब से ये सही नहीं है। जब तक आप ड्रेसिंग करके और नेगासन पाउडर नहीं लगाएंगे ये घाव ठीक नहीं होगा, कन्फर्म है। आइवरमेक्टिन नेक्स्ट हमारे बलप्पा मंगनूर जी लिखते हैं, ivermectin ten to eight to ten M L सबकट and B complex दस एम एल, सी पी एम दस एम एल और लास्ट में टर्पेंटाइन ऑयल दिन में दो बार लगाएंगे। देखिए टर्पेंटाइन ऑयल लगा तो सकते हैं, लेकिन वो ज़माना गया है यार। टर्पेंटाइन ऑयल से आजकल क्या है, कीड़े भी बहुत ज़्यादा समझदार हो गए हैं और आप सभी को पता है कीड़ों के दो मुंह होते हैं। अगर टर्पेंटाइन ऑयल क्लियरली आपने सही तरीके से नहीं लगाया तो वो फिर उनके लिए गलत इफेक्ट डालेगा। कैसे? बाहर से उन्हें सुगंध आएगी, टर्पेंटाइन ऑयल की, तो वो फिर अंदर ही अंदर, क्योंकि वो अपना बाहर का मुंह बंद कर लेंगे, अंदर का मुंह चालू कर लेंगे, तो अंदर ही अंदर अंदर ही अंदर जाते जाएंगे और सूजन बढ़ती जाएगी। ये ख़राब हो सकता है मामला। बलप्पा जी थोड़ा सा ध्यान दें। राजू वेटकर जी लिख रहे हैं C T C apply, C T C apply करेंगे, ओ टी सी लिखा होगा इन्होंने, पीपी से साफ करेंगे, बीटाडिन डालेंगे, नेगासन पाउडर लगा देंगे और इंजेक्शन डी सी आर पाँच ग्राम। यार ये पाँच ग्राम तो बहुत ज़्यादा हो गया, और ऐसी कंडीशन में आपने पाँच ग्राम लगाया तो दूध कम हो सकता है भाई। तो यहाँ पर जो घाव था उसे आप मेरे हिसाब से बगैर एंटीबायोटिक के ठीक कर सकते हैं। जो भी इंजेक्शन आपको लगाने लगा दें, कोई दिक्कत नहीं है। बगैर एंटीबायोटिक, बगैर आइवरमेक्टिन के ये घाव इजीली अच्छी तरीके से सफाई करके और कीड़े पूरे निकाल करके और जो डेड सेल्स है, कीड़ों ने जिनको डेड किया है सेल्स को, उन डेड सेल को कंप्लीट रिमूव करके, कंप्लीट साफ करके आप अगर नेगासन पाउडर लगा देते हैं दो दिन, तो वापस देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ये कंफर्म मेरा दावा है, आप मान के चलें, बगैर इंजेक्शन। फिर भी आप लगाना चाहते हैं मल्टीविटामिन लगा दें, एंटीबायोटिक एक देना चाहते हैं कि जल्दी रिलीफ मिले तो ढाई ग्राम लगा दें, बड़ी भैंस है तो भी चलेगा, पाँच ग्राम लगा करके दूध कम ना करें। इसके बाद हमारे आ, सैकट कर्माकर जी लिख रहे हैं इंजेक्शन नियोमेक भी दूंगा, एफ ई पी चालीस लाख भी तीन दिन लगाऊंगा, बीकॉम्प्लेक्स सी पी एम भी लगाऊंगा और टॉपिक्योर प्लस भी लगाऊंगा, वास विथ आयोडीन। देखिए ये ट्रीटमेंट करेंगे तो ऑनर नहीं बुलाएंगे आपको, ये कन्फर्म है। साकेत कर्माकर जी, थोड़ा सा ट्रीटमेंट को आप लय में लाइए, जहां पर जिसकी ज़रूरत है उसी पे जोर दीजिए, ना कि अदर। आप सोच रहे हैं कि ये जो इन्फेक्शन है वो अलग होगा, जबकि वास्तव में वेजाइना पर अगर कहीं सूजन कोई आपको पशुपालक भी बता रहा है ना, तो तुरंत आपका ध्यान जाना चाहिए, अरे वेजाइना पे सूजन आई है, कीड़े हो सकते हैं। मेरा एक ही डायलॉग रहता है, अगर कोई मुझे बोलता है कि सर वेजाइना पे पीछे सूजन आ रखी है, आओ आप भैंस देखो, तो मैं उन्हें एक ही बोलता हूँ, क्या इस पर कहीं ना कहीं कोई छेद है क्या? और कन्फर्म छेद मिलता है, क्या उस छेद में से खून गिर रहा है क्या कभी कभी? तो वो कहेंगे बिल्कुल गिर रहा है। ऐसा ही होता है, आप कन्फर्म ये देख लें, वेजाइना पर सूजन दूसरे कारणों से भी आती है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन वो रीज़न जो है वो अलग होते हैं, उनके लक्षण जो है वो अलग होते हैं। जब आप नज़दीक पहुंच जाओगे, देख लोगे, तब तो कन्फर्म पता चल जाएगा। इसके बाद हमारे ऋषभ यादव जी है, ये लिख रहे हैं सर पीपी से साफ कर देंगे, आइवरमेक्टिन और बूटॉक्स डेल्टा मेथ्रिन की गोज बनाकर अंदर डालें जहां कीड़े हैं, एंटीबायोटिक सीपीएम मेलोक्सिकाम सूजन फ्लूनिक्सिन भी दे सकते हैं पंद्रह एम एल।
देखिए, आप जो ये डेल्टा मेथ्रिन वाली जो गोज बता रहे हैं, आइवरमेक्टिन और डेल्टा मेथ्रिन वाली, मैं इस पक्ष में बिल्कुल भी नहीं हूँ। डेल्टा मेथ्रिन कई बार पॉइजनिंग करती है और खुले में, खुले घाव में अगर लग जाती है तो दिक्कत करती है। मैं ये नहीं कहता सभी केसेस में करती है, कभी-कभी करती है। और मान लीजिए आपने किया और उसी में अगर इरिटेशन कर दिया तो दिक्कत हो सकती है। इसलिए सोच समझ के सिस्टमेटिक ढंग से काम करें। बहुत बढ़िया ऋषभ जी, कोशिश अच्छी है आपकी। इसके बाद हमारे चंद्रशेखर यादव जी लिख रहे हैं, सर आज ही इसका ट्रीटमेंट किया है, क्लिनिक क्लीनिंग अच्छे से करके और चर्मिल स्प्रे दिया है और डीसी इंजेक्शन लगा दिया। देखिए, जहाँ तक मेरा मानना है मैगट वाउंड में अगर आप नेगासेंट यूज़ नहीं कर रहे हैं तो मेरे हिसाब से तो गलती है। फिर भी अगर आपके पास उपलब्ध नहीं है कोई बात नहीं, आपने ये ट्रीटमेंट किया अच्छी बात है और चर्मिल से भी अच्छा रिलीफ मिलता है। और रंजीत सिंह जी कहते हैं, सर हाईटेक 10 एम एल लोरेक्सिन ट्यूब पत्ती के साथ आ, अंदर डाल देंगे, पट्टी के साथ अंदर डाल देंगे और मेलोनेक्स भी लगा देंगे, एविल लगा देंगे और मिक्स करके मेलोनेक्स 20 डीसीआर और एविल मिक्स करके। देखिए, जहाँ तक मैं पहुँचा हूँ, मैंने डीसीआर को एविल में घोलना बंद करवाया है और आपसे भी मैं ये निवेदन करना चाह रहा हूँ रंजीत सिंह जी, अगर आप डीसीआर का पूरा इफेक्ट अच्छे तरीके से लेना चाहते हैं तो एविल में घोलना बंद कर दीजिए, अच्छा रहेगा। इस पर मैंने अलग से वीडियो भी बना रखा है। नंद किशोर जी, गुरुजी प्रणाम। प्रणाम नंद किशोर जी, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद। डॉक्टर मनोज यादव कयासा जी लिखते हैं, सर आ, सारी से पहले पीपी लाल पानी से साफ करेंगे हम, इंजेक्शन आइवरमेक्टिन डीसीआर मैग्लोडाइन और आइवरमेक्टिन दिन में 2-3 बार डालना, उसे धो के लाल दवा के पानी से। प्रयास अच्छा है, आइवरमेक्टिन भी डालते हैं कई लोग, तो ठीक है, लेकिन मेरा ये मानना है जो मैंने अभी आपको बताया। राम अनुज कुमार जी लिखते हैं, सीपीएम लगाएंगे, 10 एम एल बी कॉम्प्लेक्स लगाएंगे, डीसीआर लगाएंगे, नेगासन पाउडर 3 दिन तक लगाएंगे। बिल्कुल आप सही गए हैं, लेकिन थोड़ा सा 3 दिन वाला मैटर नहीं बैठ रहा है। आप एक दिन इंजेक्शन लगा दें और 2 दिन पशुपालक को बोल दें कि आप ये पाउडर लगाते रहें तो इजीली हो जाएगा। बहुत ही सिंपल हमारा आज का केस था, लेकिन फिर भी चलिए बहुत ही अच्छे अच्छे कमेंट आप लोगों ने किए, बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ मिलते हैं जल्दी। आपको अगर इसी प्रकार के वीडियोस पसंद आ रहे हैं, कुछ नॉलेज अगर आपको मिल रहा है तो प्लीज़ कमेंट करें, हम इसे कंटिन्यू रखेंगे। अदरवाइज़ हम एक सीरीज़ शुरू कर रहे हैं जिसमें जानकारियों का दौर साथ साथ में चलने वाला है। अब ऑनलाइन सेशन जो है एक तारीख से जो नया होगा तो उसमें हम थोड़ा सा अपने आप को फ्री महसूस करेंगे। तो फ्री होते ही Vetsclub पर हम एक सीरीज़ शुरू कर रहे हैं जिसमें हर प्रकार की जानकारियाँ, चाहे वो मेडिसिन की हो, चाहे वो बीमारी की हो, एक एक चीज़ बारीकी से आप तक लेके आएंगे। तो जुड़े रहिए Vetsclub के साथ और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।